दर्वंगा के राज मैदान में च्यार मैई को देश के प्रदान मंत्री नरेंद मोधिक एक चुनावी जनसभा को संबोधत करेंगे प्रदान मंत्री के आगमन की खबर के बाद यहां हलचल काफी तेज हो गई है पूरे राज मैदान में भवबन पंडाल और मंच का निर्मान का काम शिरू हो गया है दरजनों मजदूर तरह तरह के मशीन के साथ पंडाल और मंच निर्मान काम में लगे है वहीं सुरक्षा वेवस्ता को लेकर लगातार पुलिस प्रश्यासन की टीन भी राज मैदान का दोड़ा करती दिखाई दे रही है और बुदवार को सुरक्षा का जाइजा लेने सभास्तल राज मैदान मितला छेतर दरवंगा की डियाई जी बाबूर राम पहुँचे कोई कमी ना हो इसके लिए विधायक अपने समर्थकों के साथ पूरे मैदान घूम घूम करेगे चीज को बारी की सी देख रहे हैं वहीं प्रदान मंतरी के आगमन की खबर के बाद जीला प्रशासन भी सुरक्षा विवस्ता के लिए राज मैदान पहुच माता पच्ची करती दिखाई देती है तरवंगा नगर के विधायक संजेश सरावगी ने प्रदान मंतरी के आगमन को लेकर काफी उत्साहित है साथ इनुन बताया कि मितला के पाहुन भगवान श्री राम को अयोध्या में राम जन भूमी में बने भवे राम मंदिर में प्रान प्रतिश्टा के बाद माता सीदा की धरती पर प्रदान मंतरी आ रहे हैं ऐसे में मितला के लोग प्रधान मंत्री की एक जलक देखने और उन्हें सुनने को बेताब हैं। तो लोगों की आने की भी उचित ब्यवस्ता है, पंडाल लगवाई, ढईलाक स्क्वार फेड में पंडाल बंडा है, चालिस हज्जार कुरसियां लग रही है। बात्सात रेल ओबर ब्रिज उन्होंने सुक्रित किया, दर्भंगा जाम से मुक्ती मिले। और दर्भंगा में इस्टेशन बिस्वस्तरी है, इस्टेशन बंडा है, लरिया सराय में बंडा है, और वे इतनी सारी जोजनाएं दर्भंगा को दी है। और सबसे बरी बात, तो हमारे पाहुन को जो टेंट में थे, हमारे पाहुन को उन्होंने जो है, 22 जनवरी को राम लला का प्रान परतिश्ठा मंदिर में कर दिया। भगवान सराम हमारे पाहुन है, मितला की बेटी है जनक जाननी मया सीता, 500 साल से हमारे पाहुन जो है टेंट में थे, और आज बाही जनवरी को उन्होंने राम लला को का प्रान परतिश्ठा किया, इससे और ज्यादा मितला के लोग उत्साहित हैं, प्रधान मंतरी जी को द कर रहे हैं कि आप आईए, अपने लोगप्रिय नेता, अबिस्व के सबसे लोगप्रिय नेता को सुनिये, और आपके लिए उचित वेवस्था जो है, सरकार के माद्यम से हो, कि हम लोग के माद्यम से हो, यहां की गईए, आपको कोई समस्या नहीं होगी. प्रदान मंतरी जी, कहीं बोलते हैं तो पुरा विस्व पुरा देश सुनता है, और वो देश के किसी को नाम इसे भी बोलें, तो उनका पुरे देश पर परभाव पड़ता है, लेकिन मिथला की पुन्नी भूमी दर्भंगा से वो बोलने वाले हैं, जनक जाननी मया सीता की जन्मस्तली से बोलने वाले हैं, और भगवान सिरी राम का प्रतरान प्रतिष्ठा होने के बार पहली बार मिथला आने वाले हैं, तो समस्त मिथला से लेकर सिमान चल तक लोग उनके मिथला के मुख्याले में क्या बोलते हैं, वो दर्भंगा के मिथला के विकास की बात बो पुर जूर Brah j remains उन्होंने इतनी बरी ब्रांडिंग करने पूरे बिसो में हमारा मckbei भशा यह रिजगार की साधन शीर्जन हुआ है इसलिए मानिये प्रधान मंत्री जी के इंतजार में मिथला के लोग पलक पाउड़े बिछाए हुए हैं कि कब प्रधान मंत्री जी आवे हैं और इस एतिहासिक राज मैदान से वो मिथला के और दर्भंगा के लोगों को संबोधन करें स्वाइस हुर्ध लोग आने वाले इस राज मैदान की चंता लगभग 20-30,000,000,000 लोगों की है लेकिन हम लोग को लगता है कितने धूप में भी यह राज मैदान चोटा पर जाएगा कोई कि श्वाइस पूर्ध लोग आने वाले आम लोग इनको सुनना चाहते हैं मिथला के लोग उनकी बानी को करन प्रिय बानी से अपने को लाभानवित करना चाहते हैं इसलिए यह राज मैदान में उस दिन छोटा पढ़ने वाला है दर्बंगा जिला के बहरी थाना चेतर अंतर गत सिरुवा बिल गाउं में भीशन आग लगने की घटना पिशले दिनों हुई थी जसा आग लगी की घटना में कई घर जल कर राख हो गए थे और घर में रखे वे सारे अविश्क समान भी आग में जल कर खाक हो गए थी लेकिन आग लगी की घटना के करी दिन बीच जाने के बाद भी परिटपड़िवारो को सरकार या प्रशासन की ओर से अभी तक कोई डाहत नहीं मिली है पिरित पड़िवारों को सहयोग की उमीद है हलांकि घटना के बाद कुछ कागजी प्रक्रिया सरकारी स्तर से जरूर हुई थी लेकिन अब तक उस पर कोई डाहत नहीं पहुचाया गया है ऐसे में आग लगी कि घटना के बाद घर से बेगर हुए लोगों को आशियाने की आविशकता है पिरित पड़िवारे के लोगों का कहना था कि ना तो पानी लोगों को मिला है ना तो खाने की कोई विवस्ता है ताती बताया गया कि कुछ इस्थान ये समास से भी लोगों की द्वारा थोड़ा बहुत मदद पहुचाया गया है तमाम घटना के समन बताया जा रहा है कि 28 तारी की ये घटना होई थी जिसमें बहरी थाना छेतर अंतर गट सिर्वा बिल गाओं में भीशन आग लगी की घटना सामने आई थी जिसमें कई घर पूरी तरीके से जल गए थी अमाम घटना के कई दिन बीच जाने के बाद जो मीरिया के लोगों ने परित परिवार से बात की तो इन लोगों ने कहा कि प्रशासन और सरकार की ओर से हम लोग उमीद लगाए हैं कि हम लोगों को खाने और पीने के लिए और आविसक चीजों की जाहत पहुचाई जाए यह 28 तारीक को अगलागी कांध हुआ उसके बाद हम लोग सियो सहाब को हम ही सब समाज के बीच में बोले सियो सहाब आप कॉम्निटी कीचेन का तुरत बबस्था किजिए इसलिए कि सुबाह में आग लगा और साम तक जो है कोई बच्चा भी खाना नहीं खाया और आज रात में अगर खाना नहीं खाएगा तो कैसे होगा तो सियो सहाब कहें कि उसमें आपको समय लगेगा अभी किसी तरह बबस्था की लिए हम और यहां के राजीम मंडल भुख्या जी है हमारे अपना अपना इच्छा कोस से जो है सुपईशा दिये हैं जेब से पईशा दिये हैं और उसी रोज से हम लोग सुबाह साम खाना का परवन्द किये उसके बाद विदायक जी आए विदायक जी भी अस्वासन ही करके हरातल पर अभी तक विदायक जी का पहिला दिन वह नहीं खाना का जानत दीजिये दरसन भी नहीं है उसके बाद कुछ कुछ जो है वी चुनाब का टाइम है लोग आते है फोटो घिचाके चले जाते हैं कितना तकलीफ का बात है आप लोग को देख करके आँख में आशु आजाएगा इस तरह का भी पताब में लोग आता है और सेल्फी नीचाके जाता है हम यह जाए अग लगी जो है सो लोग जो है सेल्फी पॉइंट बना दिया हम आपके माद्यम से उनको हाथ जोर के पराथना करते हैं आए मदद कीजिए यहां जो है सो फोतो नहीं जाएए शल्फी नहीं लीजिए आए और धारातल पर मदद कीजिए जो ही हो कोई जोर जबरबस्ति नहीं है आप एक किलो चुड़ा और एक किलो गुड़ भी देना चाहते हैं तो आकर करके दे दिजिए लेकिन यहां पर सल्फी मत लिए और यह अभी आप देखिएगा मवेशी जल गया है ुड जो मवेशी अस्पाटाल पून किया हुरे दक्टर को पून किया शीय सहाँ को उखिया जी से नहीं दिजिए दक्टर आये और वह देख करके गए हां उनका धरातल पर जो मलहम होना चाहिये वो मवेशी बहुत चिंता गनका है कि हुंको नहीं लगता है कि स्काइब कर ता लोग को क्या क्या कराया गया कम कतर हम सर कुछलल नहीं मिला था कान के लिए कुछ इन athlete कब लगा है आग तर लगा है अज क्या दिन हुआ है आग तीन दिन में कोई देखने के लिए नहीं आया है नहीं सर शुरू कहां से हुआ शुरू आगे से हुआ बाद में पूरा सब घर जल गया है जागो घर जला है हम्हार क्या नाम हो आपका देवी कहां घर हुआ हमारा घर है है कि यह का बताई क्यों क्यों का आप पहां के हैं नहारा में आप नई सुस्रार है नहरा है संखे रहा है अनाज बहुत था अमना में उभी जल गया कप्रलता सब जल गया घर दुआर सब जल गया अभी अभी जो रह रह रहा है कोई अभी है याई में सोता है रातकर कोई पदाधिकारी आये थे आया है सब लिख लाके गया है आया था गया घुमकर अचा कुछो मिला नहीं है आप लोगों को क्या बोले वोलता है हो जाएगा हो जाएगा आने पिने के लिए कोई बेवस्थ नहीं पती का क्या नाम है अमर्जीत सब्सक्राइब को घर है आपका हमारा घरता है एक दू तीन चर आई लगा के पांच को घरता है अपने पुरा फैमिली ये के घर था आपने फैमिली में क्या को मेंबर है तीन भाय था आप्ते पती ही इंदियां ता साव शासूर था अच्या बच्चा उच्चा भी कोई नुक्सान हुआ है रखा था और भी नुक्सान हुआ है मर गया सर, महक गया, ता सांध में फ्यक दिया पासियो संग भाग लिया गोडियारी विद्याले सिक्षा समीती के पुरवद्ययक्ष विपिन कुमार सिंग ने कहा कि इनुद दुरस सिक्षा के माधियम से लोगों को विश्जसतर ये उच्चे सिक्षा प्रदान करा रहा है यह हमारे ग्राम पंचायद के लिए संब मान का विशय है कि उन्त भारत अभियान के अंतरगत एगनु छेत्रिय के इंदर दर्भंगा द्वारा ग्राम पंचायत गोडियारी को गोद लिया गया है ग्राम पंचाइट गोडियारी के मुखियार सुरेश प्रशाद सिंग ने कहा है कि बच्चों के लिए सिक्षा सबसे महत पूनंग है ग्राम गोडियारी हर बार बार एवं सूखा से प्रभावित रहता है जिसके कारण इस ग्राम पंचायत के लोगों को कई समस्याओं का सामना करना पड़ता है इस ग्राम पंचायत में 10 से 15 गाउं इस्थित है जिनमें केवल एक ही 10 प्लस टू विद्धाले इस ग्राम पंचायत में इस्थित है कारिक्रा में चेती निदेशक डॉक्टर संतन कुमार राम इस ग्राम पंचायत के लोगों एवं चातरों से रूबडू हुए उन्होंने वातावरन को सुरक्षित रखने एवं प्लास्टिक के दुरूपयोग से बचने कले कहा उन्होंने चातरों को इग्नू के बारे में सूचना प्रदान की एवं सिक्षा की मुख्यधारा से जुड़ने के बारे में बताया इस मौके पर इग्नू चेत्रिय के इंदे दर्भंगा द्वारा मध्धि विद्याले गोडियारी के पुस्तकाले के लिए सहायक चेत्रिय निदेशक डॉक्टर अकाश अवस्ती ने उपस्तित लोगों से मद्दान करने की अपील करते वे कारिक्रम में समलित होने के लिए धन्यवाद ग्यापन किया विद्याले के सिक्षक दिवाकर प्रशाद सिंग इग्नू छेत्रिय के इंदर्भंगा द्वारा आयोजित की गे जागुक्ता कारिक्रम की प्रशनसा की आज़े इस कारिक्रम में गोडियारी ग्राम पंचयत के लगबग सो सेतिक ग्राम वासियों ने भाग लिया इसके लिए आप सभी का बहुत विद्रता खुर्वा का भी वारत करता हूँ इसका मैं बहुत भीड है कि अभी आपनों की अभी काटे होंगे फूसा द्वाई हो रही होगी मवेशियों के पानी चारा का सब पर इंतिलाम करता होगा साधी ब्यां का सीजन भी आ रहा है उसमें भी लगन वगन विगोशिव उन सब काम में से आपने हमारे इस कारिटरों के लिए जो अगर कोई सब्सक्राइब करता है तो आपकी नजर में अगर ऐसा कोई बैटी है जो इस कैटेगरी से बंचित तब्के से बिलॉंग करता है दुबाय ग्रेटिशन और एडिशन लेग सकता है माकि सभी के लिए खुला हुआ है मैं इस कारिकरम के लिए आधरणिय सिच्छा समित्यपूर में अध्यक्षन आया है विबिन जी उनका हार्दिक धन्यवाद करता हूँ मैं गाओं के मुखिया आधरणिय सुरेश जी का धन्यवाद ग्यापन करता हूँ जीला एवँ सत्र नियाधीश जीला विदिक सेवा प्रादिकार के अध्यक्ष विनोत कुमार्तिवारी के निरदेश शानुसार अंतरराश्ट्यय मज़वद दिवस के उपलक्ष पर अपर समार्ता एवं सत्र नियाधीश प्रथम रमकांत की अध्यक्षता में जागरूपता कारेक्रम का आयोजन एडी आर भवन में किया गया कारेक्रम को समोज़त करते वे एडी जे रमकांत ने कहा कि मजदूरों को भी मानवद्धिकार का हक है सरकार दोरा समय समय पर उनकी मजदूरी का दर तै किया जाता है तै दर से कम दर पर मजदूरी कराना मजदूरों का शोशन करने जैसा है मजदूरों के कारे करने का समय विधी पित तै है काम के दोरान के साथ सही बरताब किया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि कारेस्तल पर महिला उंकी सुरक्षा है वा उनके बच्चों की देखवाग के लिए कुछ नियम और कानून बनाएंगे हैं जिसके प्रती जाग रुकता अभियान जरूरी है जिला विदिक सेवा प्रादिकार के सचीव रंजन देव ने कहा कि मजदूरों को जरूरी विदिक सहायता उपलब्द कराने के लिए नालसा द्वारा भी योजनाओ को लागू किया गया है उन्होंने कारिक्रम उपस्तित पारा विदिक स्वय सेवकों से कहा कि जरुवत मन मस्दूरों को निशुल्क विदिक सेवा उपलब्द कराने के लिए उन्हें प्राधिकार तक अवश्चिलाने इस अफसर पर पैनल अधिवक्ता और पारा विदिक स्वय सेवक उपस्तित थे लोगसभाम नर्वाचियन दोहजार चौबिस को लेकर जीला नर्वाचिन पदादिकारी साथ जीला पदादिकारी राजीव रोशन के अध्यक्षता में कोशांगों के वरिये पदादिकारी, सभी सहायक नर्वाचि पदादिकारी, नोडल पदादिकारी, सहायक नोडल पदा पदादिकारी से मद्दान केंद्रों पर सुनिशित न्यूंतम सुविधा यथा मद्दाता पडची वित्रन पानी बिजली सौचाले रैंप शेड वीलचेयर पी डबलू मद्दाता पचास प्रतीशत मद्दान केंद्रों पर वेब कास्टिंग वाहन को शांकी तैयारी के विध्यालों में पानी के दो-दो घड़े उपलब्द करना सुनिश्चित करें समिक्षा के क्रम में प्रखन विकास पतादिकारी कुशेश्वरस्थान द्वारा बताया गया कि 95 प्रतीशत कुशेश्वरस्थान पुर्वी 89 प्रतीशत बिडौल 91 प्रतीशत गोड़ा-बो घंशयामपूर 94 प्रतीशत मनीगाची 88 प्रतीशत तर्भंगा सदर 89 प्रतीशत हायागाट 86 प्रतीशत बहादरपूर 86 प्रतीशत हनुमान नगर 87 प्रतीशत केवटी 55 प्रतीशत सिंगवारा 84 प्रतीशत एवं जालेद्वारा 72 प्रतीशत मदाता पर्ची का वितरन करा लि रख नहीं है। जिलन्वाचन पदाधिकारी ने काड़ेपालर pytanie करहा, प्रुस्त कर लेना कर ली ने कानिर्देश दिया। झाल झाल